हाई एवरिवान इस विडियो में हम मैन्यो एंक्र के विजिट को समझेंगे और देखेंगे कैसे हम मैन्य एंक्र की मददसे किसी भी specific area के अंदर हम जा सकते हैं जैसे के हमें इस तो navigation नाविगेटना करना पड़े page को हम ड्रैक बटन के थरूँ उस specific area तक पहुंच जाए जैसके MyWork पर क्लिक करें तो हम MyWork पर पहुंच जाएं और Start Three पर क्लिक करें बटन पर तो हम उस स्पास्फिक एडिया तक पहुंच जाएं हम all इसे किसे च्रशीव कर सकते हैं हम यहon ने मैनिय। अेकर की मतरा से कर सकते हैं तो अब हमसे कर्ते हैं क्यास्य होगते हैं की मैन्या। नं भी सार्जइत करते हैं माननला यूझ करते हैं तो वी वेपसाइट के शीजमी करें। टैसमादे म littरा सशेड़िगें ने बटन दियागा है और इसमें हमने ManiAinkr के लिंक अड़ करने है यहाँ पर बटन में Home, Info, Testimonial, और वर्वर्थ का यह बटन क्रियेट किये हैं क्रियेट करने के बाद अब हम इसको Home के ManiAinkr को लेंगे ManiAinkr के विजिट को यहाँ से सच करेंगे और उसके बाद हमने Home के साथ लिंक करना है एक ID देंगे, ID जैसे Home के बटन पर लेकि जाना है तो हम Home की नेम की ही ID देंगे Home और उसके बाद जहां से Home में आएंगे और Home के बाद यहां से इस बटन पर क्लिक करेंगे और जो हमने ID इटर दी है ID इस Menu Anchor के अंदर इसको यहां से यही वाली लिखनी है, इसको Ctrl A करके Ctrl Z कोपी कर लेंगे और Exact यही इस Home में देनी है और Hashtag ऐसी लगा रहा है और उसके बाद इसको यहां पर जो आईडिया है जहां पर पेस्ट कर देंगे, पेस्ट करने के बाद अगर Info में Info वाले बटन के अंदर जाने के लिए, हम Info वाले section के अंदर area के अंदर जाने के लिए हम क्या करेंगे इस यह Info वाला area Info वाले area के अंदर जाने के लिए जहां पर हम menu anchor करकर widget को drag and drop करेंगे और Simple यहां पर Info Type करेंगे Info Type करने के लिए टैप करके उसको Exact इसी नेम को Info वाले बटन के अंदर लिंक के अंदर डाल देंगे यह हमने सेम Exact इसी डालने है अगर हम बड़ा जैसे Capital जैसे माल में डालेंगे तो यह वर्क नहीं करेंगा और इसे तरह टेस्टिमोनियल में जाने के लिए ने टेस्टिमोनियल के एरिया इस टेस्टिमोनियल के एरिये में जाने के लिए दबारा मैनियो एंकर विजिट को ड्राइग एंड ड्रोप करेंगे और यहां पर नेम उसका देंगे टेस्टिमोनियल वाला और इसको कोपी करेंगे और इस बटल में आएंगे और इस हैश टेक के बाद उसको पेस करेंगे और इसमें वर्क में भी आसी करेंगे वर्क में जाने के बाद वर्क इस work में work के मैन्य एंकल को drag and drop करेंगे और यहां पर work लिखेंगे और इसी तरह इसको copy करके इस button के अंदर ले आएंगे button में आने के बार इस यहां पर paste करेंगे और इस simple update कर लेंगे update करने के बार हम देखते हैं कि हमारा यह work कर रहा है जाने हम इसे preview में जाएंगे users के अदो कि जाने के बार यहां से हम देखते हैं हम home पर किलीक करें तो यहम हम वाली section पो लेकर आ रहा है और अकर infobe किलीक करें तो यह हमें info belong section पो लेकर आ रहा है और cistimonial पन जाना रे और work पå क्लिक करें तो यह हमारे work टो की ले आर dote specific area के अंदर हमें बार-बार ऐसे स्क्रोल डाउन ना करना पड़े हम बटन के जरीये उस एरिया तक पहुच सकते हैं menu anchor का basically यही काम होता है Hi everyone, इस वीडियो में हम menu anchor के widget को समझेंगे और देखेंगे कि कैसे हम menu anchor की मदस्ट